गोलू देवता, न्याय के देवता, त्वरित वरदान देने वाले देवता, गोलजू देवता, इन सभी नामों से जाना जाता है। क्यों ये न्याय के देवता के नाम से ज़्यादा प्रचलित हैं? हर सभी के पीछे एक तथ्य छुपा हुआ होता है, एक घटना छुपी हुई होती है। तो गोलू देवता को न्याय का देवता क्यों कहते हैं, उसके पीछे भी एक घटना छुपी हुई है जो मैं आप सभी के साथ यहाँ पे शेयर करूँगी। और इस वीडियो को आपने एंड तक ज़रूर देखना है, तभी आपको कोई भी जो एक नॉलेज कहते हैं ना कि बांटने से, ज्ञान बांटने से बढ़ता है, चाहे मैं आपको बताऊं या फिर कोई और आपको बताए, वो तभी हमें पता चलता है जब हम उसके बारे में कुछ सही जानकारी प्राप्त करते हैं। तो देखिए इसके पीछे क्या घटना छुपी हुई है और मुझे पूरा विश्वास है कि गोलू देवता के पीछे का इतिहास आप सभी को ज़रूर अच्छा लगेगा। तो ये एक बहुत ही आकर्षक तथ्य है जो हम सभी को प्रभावित करता है। तो चलिए थोड़ा बहुत इस मंदिर के बारे में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगी कि क्यों इस मंदिर को इतना माना जाता है। तो सबसे पहले तो ना न्याय के देवता इनको क्यों कहते हैं, तो थोड़ा बहुत इतिहास देखने की कोशिश करते हैं कि जो न्याय के देवता के लिए इतने प्रसिद्ध हैं वो क्यों हैं, क्योंकि गोलू देवता के साथ भी पहले अन्याय हुआ था बचपन में, जिसके लिए उन्होंने अपने आप खुद लड़ाई करी और जब उनको उनके साथ जस्टिस हुआ, उनके साथ मतलब कि राजा ने जो उनके पिताजी थे उनको उनकी बातों को सुना तो उनको न्याय दिया, तो फिर वो न्याय के देवता के रूप में प्रसिद्ध हुए क्योंकि वो सभाएं लगाते थे। तो थोड़ा बहुत इस मंदिर के इतिहास के बारे में मैं आपको बताऊंगी। सुना गया है और आप सर्च भी कर सकते हैं, गूगल पर भी आप देख सकते हैं, किसी के मुख के द्वारा भी आप बातें सुन सकते हैं कि गोलू देवता की जो उत्पत्ति वो एक कत्यूर वंश के राजा झालराई से मानी जाती है, जिनकी तत्कालीन राज्य की राजधानी धूमाकोट चंपावत थी। राजा झालराई की सात रानियां थी, सातों की सातों ने संतान थी, उनको कोई बच्चा नहीं था। तो जब राजा होता है, राजा को तो अपना वंश बढ़ाने के लिए वो सोचने की कोशिश करता रहता है कि कैसे मेरा वंश आगे बढ़ेगा। मैंने सात शादियां की लेकिन किसी भी एक रानी से मुझे बच्चे की प्राप्ति नहीं हुई। तो ऐसे ही संतान प्राप्ति की आस में राजा द्वारा काशी के सिद्ध बाबा से भैरव यज्ञ करवाया और सपने में उन्हें गौर भैरव ने दर्शन दिए और कहा, राजन अब आप आठवां विवाह करो, मैं उसी रानी के गर्भ से आपके पुत्र के रूप में जन्म लूँगा। राजा ने अपना आठवां विवाह कलिंका से रचाया और जल्द ही रानी गर्भवती हो गई। गर्भवती होने के कारण सातों रानियों में एक ईर्ष्या की भावना उत्पन्न हो गई। आपस में वो चिढ़ने लगी कि ये कैसे प्रेग्नेंट हो गई, यानी कि कैसे गर्भवती हो गई। तो वो आपस में ही ना उस रानी के प्रति एक षड्यंत्र का जाल रचने लगे और जैसे ही उन्होंने उस जाल को रचा तो उन्होंने कलिंका से यह बात बताई, उसको ये बात कहा कि ग्रहों के प्रकोप से बचने के लिए माता से पैदा होने वाला शिशु जो भी है उसकी सूरत को सात दिनों तक नहीं देखना है। और प्रसव के दिन सातों रानियों ने नवजात शिशु की जगह सिलबट्टा रख देती थी। सातों रानियों ने कलिंका रानी को बताया कि उसने एक सिलबट्टे को जन्म दिया है। उसके बाद सातों रानी मिलकर कलिंका के पुत्र को मारने की साजिश रचने लगी। सबसे पहले उन्होंने क्या किया, सातों रानियों ने मिलकर रानी कलिंका के पुत्र के लिए यह योजना बनाई कि इस बालक को हम गौशाला में फेंक देंगे। तो क्या करेंगे, वो अपना जानवरों के पैरों तले कुचलकर अपने आप ही मर जाएगा, ज़्यादा और कुछ काम करना हमें नहीं पड़ेगा। सातों रानियाँ सातों रानियों ने उस बालक को गौशाला में फेंक दिया और चली गई। थोड़े समय बाद जब वो रानियाँ देखने आती हैं कि बालक मरा या नहीं मरा या फिर अभी भी जिंदा है, तो वो क्या देखती हैं, वो आश्चर्यचकित रह जाती है कि गायें घुटने टेक कर शिशु के मुंह में अपना थन डालकर उसे दूध पिला रही हैं। ये दृश्य देखकर सभी रानियाँ चकित हो जाती हैं और फिर वो उस बालक को मारने के लिए दूसरी योजना रचती हैं। बहुत कोशिश करने के बाद भी ये बालक नहीं मरता है। बाद में रानियाँ उस बालक को संदूक में डालकर काली नदी में फेंक देती है, मगर ईश्वर का चमत्कार तो देखिए कि वो संदूक तैरने लगता है और तैरकर वो गौरी घाट पर पहुंच जाता है। अब गौरी घाट पर जैसे ही वो पहुंचता है संदूक, तो वो किसको मिलता है? वो भाना नामक एक मछुआरे को मिलता है। वो उसके जाल में फंस जाता है संदूक। तो भगवान की कृपा क्या होती है कि उस मछुआरे की तो कोई संतान नहीं थी, तो उसने संतान ना होने के कारण उस बालक को देखकर वो बहुत ही प्रसन्न हो गया और उसने उसको पालने का निश्चय लिया। एक मतलब कि उसको पालने का उसने सोचा कि मैं इस बालक को अब पालता हूँ। तो गौरी घाट में मिलने के कारण मछुआरे ने उस बालक का नाम गोरैया रख दिया। बालक जब बड़ा होने लगा तो वो उस मछुआरे से ना एक घोड़े की डिमांड उसने करी कि मुझे एक घोड़ा चाहिए। और लेकिन मछुआरा तो बहुत गरीब था, वो उसको कैसे घोड़ा खरीद कर देता। तो मछुआरे ने क्या किया, उसको एक काठ का यानी कि एक लकड़ी का घोड़ा बना कर दिया। आप सभी सुनकर इस बात को आश्चर्य हो जाएंगे, क्योंकि मैंने जब सुना था तो मैं भी हो गई थी कि वो काठ का घोड़ा जैसे ही उस बालक के पास आता है तो बालक उसे देख के बहुत ही खुश हो जाता है। और एक दिन जब बालक उस घोड़े पर बैठता है तो वह घोड़ा सरपट दौड़ने लगता है, यानी कि इतनी तेज़ दौड़ने लगता है कि सभी उस नज़ारे को देखकर चकित रह जाते हैं कि ऐसा कैसे हो गया कि काठ का घोड़ा भी दौड़ने लग गया। अब जब बालक की ऐसा समय आता है कि उन सातों रानियों से उसकी मुलाकात होती है। कैसे होती है देखिए। एक दिन बालक उसी काठ के घोड़े में बैठकर धुमाकोट नामक स्थान पर पहुंच जाता है, जहां सातों रानियां राजघाट से पानी भर रही थी और बालक अपनी माता कलिंका के प्रति रचे षड्यंत्र की बात रानियों के मुख से सुन लेता है। ये बात बालक जानकर भी उस समय शांत रहता है। वह रानियों के पास जाकर कहता है कि पहले उनका घोड़ा पानी पिएगा, उसके बाद आप पानी भरेंगे। यह सुनकर रानियां हंसने लगती हैं और कहती हैं, हे मूर्ख, काठ का घोड़ा भी कहीं पानी पी सकता है? उसके बाद बालक बोलता है, जब स्त्री के गर्भ से सिलबट्टा पैदा हो सकता है तो काठ का घोड़ा पानी क्यों नहीं पी सकता? यह सुनकर सातों रानियां घबरा जाती हैं और भागकर राजा के पास जाती हैं और उस बालक के बारे में शिकायत कर, करने लगती है। उसके बाद राजा उस बालक को बुलाकर सच्चाई जानने का प्रयास करता है। तो बालक ने सातों रानियों द्वारा उनकी माता कलिंका के साथ रचे गए षड्यंत्र की कहानी सुनाता है। कहानी सुनने के बाद राजा उस बालक से अपने पुत्र होने का प्रमाण मांगता है। देखिए क्या कहते हैं गोलू देवता। इस पर बालक गोरैया ने कहा कि यदि मैं माता कलिंका का पुत्र हूँ तो इसी पल मेरे माता के वक्ष से दूध की धारा निकलकर मेरे मुंह में चली जाएगी। और ऐसा ही हुआ। राजा ने बालक को गले से लगा लिया और सारा राजपाट उसको अपना सौंप दिया। इसके बाद वह राजा बनकर जगह जगह न्याय की सभाएं लगाते थे और सबको न्याय दिलाते थे। न्याय के देवता के रूप में इसीलिए इनको इतना प्रसिद्धि हासिल हुई और इसलिए इनको न्याय के देवता कहा जाता है। और यही बालक गोलजू देवता के नाम से भी जाने जाते हैं। और इनको गौर भैरव इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये बहुत ही सफ़ेद थे, बहुत ही गोरे चिट्टे थे। और क्या कहते हैं कि जो गोलू देवता चेतई में हैं, यानी कि उत्तराखंड राज्य के अल्मोड़ा ज़िले में हैं, उनकी भी स्टोरी सेम घोड़ाखाल वाले देवता से बिल्कुल मिलती है। तो इसीलिए मैं आप सभी को अपने चैनल के माध्यम से उन सभी जो एक प्रमुख बातें होती हैं, कुछ ऐसी जगहों के बारे में मैं बताने की कोशिश करती हूँ कि जो मुझे प्रभावित करती हैं। तो मुझे उम्मीद है गोलू देवता के बारे में मैंने जितनी भी जानकारी आप सभी को बताने की कोशिश करी है वो सभी आपको कुछ हद तक एक पॉजिटिविटी ज़रूर देगी। और मान्यताएं कुछ भी हों, लेकिन आपका मन जो कहता है आप सभी को वही करना चाहिए। और जितना हो सके अपने उन भगवानों का स्मरण हमें ज़रूर करना चाहिए जिनसे जिनके भी साथ हम जुड़े हुए हैं। तो मेरी वीडियो को देखने के लिए आप सभी का मैं धन्यवाद करती हूँ। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।